Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Tech Jaiveer. So guys, आज हम discuss करेंगे वर्चुअल मशीन के बारे में, यानी वर्चुअलाइजेशन के बारे में। हमने लास्ट टाइम installation पढ़ी थी कंप्यूटर के अंदर, हमने installation देखा था, यानी हमने क्लीन installation देखी थी। तो यार जैसे हम मशीन के अंदर बार बार विंडो इंस्टॉल करें, जैसे प्रैक्टिस के लिए, स्टार्टिंग में क्या होता है, स्टूडेंट प्रैक्टिस करता है, बार बार मशीन सिस्टम के अंदर विंडो इंस्टॉल करता है, चेक करेगा यार ऐसे installation होती है, तो उसमें क्या होता है आपके सिस्टम को प्रॉब्लम आ सकती है, या फिर इनकेस आपने कुछ गलती से गलत सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया, या फिर आपको टेस्ट पर्पज़ के लिए अपना कंप्यूटर यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल आपको मैक नहीं आता यूज़ करना, या फिर आपको लिनक्स यूज़ करनी नहीं आती, या फिर आपको विंडोज़ यूज़ करनी नहीं आती, कोई अदर ऑपरेटिंग सिस्टम की आपको नॉलेज है, आप उसे अगर अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल कर दोगे तो आप क्या नहीं कर पाओगे। आप गलती से कुछ उसमें ऐसा आ गया जिसको आप यूज़ नहीं कर सकते हो, तो आप क्या कर जाओगे, वहाँ पर फंस जाओगे। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, वर्चुअल मशीन का यूज़ करते हैं, यानी vmware का यूज़ करेंगे हम। तो हमारे पास काफ़ी सारे थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनके थ्रू हम वर्चुअल मशीन बना सकते हैं। जैसे हाइपर वी है। हाइपर वी क्या है, माइक्रोसॉफ्ट का है। जैसे हम लोग विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं तो विंडोज़ के अंदर इनबिल्ड आता है हाइपर वी, ठीक है ना। मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पे हाइपर वी, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, आपको लिखना है यहाँ पे हाइपर वी, तो हमारे पास यहाँ पे हाइपर वी आ जाता है। अगर ये आपका इनेबल नहीं है तो आपको इनेबल करना पड़ता है। तो अभी हम चलते हैं कहाँ पे, तो देखो यहाँ पे वर्चुअल मशीन क्या है, वर्चुअल मशीन है क्या। देखो हमारे पास क्या है, जैसे रियल हमने physical machine एक बना रखी है, उसी की तरह एक सिस्टम के अंदर एक आपको मशीन क्रिएट कर देनी, उसे बोलते हैं वर्चुअल मशीन। यानी एक सिस्टम के अंदर आपने मल्टीपल मशीन बना रखी है। जैसे आपने यहाँ पे एक डेस्कटॉप रखा हुआ है, ऐसे ही क्या होता है आपके सिस्टम के अंदर डेस्कटॉप बन जाता है, ठीक है ना। जैसे मैं यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो ऐसे आप उसके अंदर क्लिक कर सकते हो। उसके अंदर बिल्कुल एज इट इज़ आपको ऐसे फंक्शन मिल जाएंगे जो इस सिस्टम के अंदर आपको मिल रहे हैं। तो बात करते हैं vmware की। Vmware क्या है हमारे पास, is an American cloud computing and virtualization technology company. ये क्या है हमारे पास, क्लाउड कंप्यूटिंग और वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी की कंपनी है, जिसका हम क्या करेंगे, टूल यूज करेंगे, vmware टूल यूज करेंगे, जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, वर्चुअल मशीन क्रिएट करेंगे। VMware was the first commercial successful company to virtualize the x86 and x86 आपको क्या क्या है, 32 बिट, आप सबको पता होगा 32 बिट है। आर्किटेक्चर हमें पता है विंडोज के हमारे पास दो टाइप के आर्किटेक्चर आते हैं, 64 बिट एंड 32 बिट। तो जो x86 है हमारा किस में आता है, 32 बिट में आ जाता है। हमारे पास आप लोग को पता है कि जब भी हम विंडो इंस्टॉल करते हैं, जैसे Windows 10 है तो Windows 10 हमारे पास दो तरीके से आता है, 32 बिट और 64 बिट में। Windows 11 है, Windows 11 क्या होता है आपका सिर्फ 64 बिट में आपको अवेलेबल मिलता है। तो आपको यहाँ पे देखना क्या है, आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हो। ये मैंने विकीपीडिया का पेज ओपन करके दिखाया आपको कि vmware है क्या, vmware कब फाउंड हुआ था, ठीक है, उसको किसने फाउंड किया था, उसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है, ये सारा कुछ मैंने यहाँ पे आपको दिखा रखा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं in 2003 VMware launch VMware virtual center we mention. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 64 bit support was introduce in 2K14, यानी 2004 में 64 बिट क्या हो चुका था, इंट्रोड्यूस हो चुका था। तो अभी हम इस मशीन को बनाना सीखेंगे, मशीन का यूज़ करना सीखेंगे। तो चलो आपको ले चलते हैं प्रैक्टिकल सेशन की तरफ। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है। हमें सबसे पहले vmware डाउनलोड कर लेना है। मेरे सिस्टम में ऑलरेडी डाउनलोड है, बट मैं आपको बता देता हूँ डाउनलोड आपको कैसे करना है। आपको इधर क्लिक करना है, देन आपको यहाँ पे जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हो ब्राउज़र टाइप कर लो, या फिर आपको डेस्कटॉप पे ब्राउज़र दिख रहा है जैसे माइक्रोसॉफ्ट एज है, मैं माइक्रोसॉफ्ट एज पे क्लिक कर लूँगा। इसको ओपन मैंने किया, यहाँ पे मैं लिखूंगा vmware लोड। जैसे आप लिखोगे यहाँ पे vmware 17 Pro download, आपको पहले ऑप्शन के साथ चले जाना है, download VMware workstation Pro। Then आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे, workstation 17 Pro for Windows, Pro for Linux। आपको लिनक्स के लिए चाहिए तो आप लिनक्स के साथ जाओ, आपको Windows के लिए चाहिए तो आपको Windows के साथ आओ। आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो इंस्टॉल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी vmware इंस्टॉल है तो हम इसे अनइंस्टॉल करेंगे पहले। तो मैं इसे पहले अनइंस्टॉल कर देता हूँ, फिर आपको इंस्टॉल करना बताता हूँ। तो अनइंस्टॉल करना भी सीख लेते हैं। इंस्टॉल कैसे करना है, आपको इधर विंडो आर प्रेस करना है, यहाँ पे कंट्रोल लिखना है, या फिर आप नॉर्मली सर्च पे कंट्रोल पैनल लिख सकते हो। आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल के अंदर आ जाओगे, आपको अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम पे क्लिक करना है। देन आपको अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है जिसको आप अनइंस्टॉल करना चाहते हो। तो आप यहाँ पे सर्च करेंगे vmware, मेरे को यहाँ पे मिला, मुझे इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं यहाँ पे मुझसे पूछेगा ये क्या करना है। देन मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर दूंगा। मुझे रिपेयर करना है, रिमूव करना है, चेंज करना है। मुझे रिमूव करना है, इसको रिमूव कर दूंगा मैं यहाँ पे, नेक्स्ट कर दूंगा एंड रिमूव। थोड़ी देर में क्या हो जाएगा, ये सिस्टम, आ, मेरे सिस्टम से vmware रिमूव हो जाएगा, यानी यहाँ पे मुझे vmware नहीं दिखेगा। देन हम सीखेंगे vmware को इंस्टॉल कैसे करना है। तो यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। अब हम नेक्स्ट करेंगे, आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा इसका लाइसेंस, आप इसको पढ़ सकते हो इसके टर्म्स एंड कंडीशंस को। देन नेक्स्ट करेंगे, देन आप नेक्स्ट कर दो, next, next, next and install. And within two minutes, two to three minutes ये हमारा क्या हो जाएगा, इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आपको मुझ मैंने बता रखा है डिस्क इमेज कहाँ से लानी है। आपको एक डिस्क इमेज की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको ऑलरेडी वीडियोस में बता चुका हूँ कि आपको डिस्क इमेज कहाँ से लानी है। अगर आपको ये नहीं पता कि मुझे विंडोज़ डाउनलोड कहाँ से करनी है या फिर लिनक्स डाउनलोड कहाँ से करना है, तो आप जाके चेक कर सकते हो। मेरी इसी प्लेलिस्ट में मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने installation बताया है। installation के अंदर मैंने आपको बता रखा है कि आपको डिस्क इमेज कहाँ से डाउनलोड करनी है, तो आप वहाँ पे जाके एक बार देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं vmware डाउनलोड हो चुका है। आपको यहाँ पे उसका लोगो भी दिख गया होगा, vmware workstation का लोगो आ गया है। अब यहाँ पे जैसे ही हम इसे डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद ये बोलता है लाइसेंस के लिए, तो हमें vmware का लाइसेंस खरीदना पड़ेगा या फिर हम क्या कर सकते हैं, गूगल पे जाके यहाँ पे लाइसेंस कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। गूगल पे हमें लाइसेंस मिल जाता है, बस आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सा वर्कस्टेशन यूज़ कर रहे हो। तो हम गूगल पे चले जाएंगे, हमें यहाँ पे लिखना है जो भी हम यूज़ कर रहे हैं vmware 17 Pro। अब आपको डाउनलोड की जगह यहाँ पे लाइसेंस की लिख देनी है। देन आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन के साथ चले जाना है। आपको यहाँ पे कुछ लाइसेंस की मिल जाएगी, इसमें से आप कोई भी कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट कर दो। अगर नहीं चलती है तो आप यहाँ पे ट्राई कर लेना एक दो, मतलब इन चारों में से कोई ना कोई की आपकी काम पक्का करेगी। तो यहाँ क्लिक कर लेते हैं, देन पेस्ट कर लेते हैं हम यहाँ पे, और हमने इसको क्या किया, फिनिश कर दिया। तो अभी अगर आप vmware ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे क्या होगा, लाइसेंस की नहीं मांगेगा आपसे। डबल क्लिक कर लेते हैं हम vmware पे। तो जैसे ही आप डबल क्लिक करोगे आपका vmware ओपन हो गया, यहाँ पे लाइसेंस के लिए नहीं मांग रहा है। तो अब हम vmware ओपन कर लेते हैं। जैसे आप vmware ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे लाइसेंस के लिए नहीं मांगेगा। डबल क्लिक कर लेते हैं इस पे। जैसे हमने डबल क्लिक किया तो हम यहाँ पे vmware workstation Pro 17 के अंदर आ गए हैं। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, वर्चुअल मशीन बनानी है। वर्चुअल मशीन के लिए मैंने क्या बोला था, हमें एक डिस्क इमेज की जरूरत होगी। डिस्क इमेज मैं आपको ऑलरेडी डाउनलोड करना बता चुका हूँ। अभी मैं सिस्टम में देख लेता हूँ मेरे सिस्टम में डिस्क इमेज है या नहीं है। मेरे पास डिस्क इमेज है, यहाँ पे सर्वर की है, Windows 10 की भी है मेरे पास, ठीक है, ये रही Windows 10 की। तो इसे ट्राई कर लेते हैं। हमें करना क्या है, आपको create a new virtual machine पे क्लिक करना है। अभी हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, टिपिकल एंड कस्टम। आपको यहाँ पे टिपिकल के साथ जाना है क्योंकि टिपिकल में क्या होगा, create a workstation virtual machine in a few easy steps. यहाँ पे क्या होगा, इसको जितना चाहिए, जितनी नीड होगी, जितनी मिनिमम इसको रिक्वायरमेंट होगी, ऑटोमेटिक उतना एक्सेप्ट कर लेगा। लेकिन कस्टम में क्या होगा, आपको हर एक चीज खुद से देनी पड़ेगी। तो अगर आप न्यू यूजर है तो हम क्या करेंगे, टिपिकल के साथ चले जाएंगे। आपको टिपिकल पे क्लिक करना है।
देन आपको यहाँ पे गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम installation, आपको यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम अटैच करना है। अगर आप चाहो तो आप इधर भी करा सकते हो, अदरवाइज आप एंड में भी अटैच कर सकते हो। तो हम चले जाएंगे I will install the operating system later पे। देन नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है माइक्रोसॉफ्ट लिनक्स। तो आपको पता है हम विंडोज यूज कर रहे हैं, विंडोज किसका प्रोप्राइटरी है, माइक्रोसॉफ्ट का है। तो माइक्रोसॉफ्ट का है तो आपको क्या करना पड़ेगा, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के साथ जाना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे Windows 10 32 बिट यूज कर रहे हो तो आप Windows 10 के साथ आओ। अगर आप Windows 10 64 बिट यूज कर रहे हो तो आप Windows 10 64 के साथ आ जाओ। देन आप यहाँ पे नेक्स्ट कर देना। अभी हम यहाँ पे मशीन को नाम दे देंगे, Tech_jaiveer मशीन को नाम दे देता हूँ। यहाँ पे ये लोकेशन है जिधर हमारा क्या हो रहा है, वर्चुअल मशीन बन रही है। सी ड्राइव में यूजर्स के अंदर एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्यूमेंट वर्चुअल मशीन, उसके अंदर Tech_jaiveer नाम का एक फोल्डर बनेगा जिसमें हमारी मशीन स्टोर होगी। देन आपको अगर आप चाहो तो यहाँ से चेंज कर लो, आपको हार्ड डिस्क के अंदर बनाना है, आपको पेन ड्राइव के अंदर बनाना है, आप यहाँ से उसको ब्राउज कर सकते हो उस लोकेशन को जिधर आप क्या करना चाहते हो, अपनी मशीन को बनाना चाहते हो। देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अभी हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, store virtual disk as a single file. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे store virtual disk as a single file पे कर देंगे। हम चाहते हैं कि जितना भी हमारा डेटा बने कहाँ बने, एक सिंगल फाइल के अंदर रहे, क्योंकि मल्टीपल फाइल के अंदर रहेगा तो मल्टीपल फाइल में क्या होगा, मुझे मल्टीपल जगहों से एक्सेस करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, अगर आपको बोला कि एक फाइल आपको बनानी है जिसमें से 10 पेज हैं और हर एक पेज अलग-अलग कमरे में रखा हुआ है, तो वो थोड़ा सा टफ होगा। बट मैं बोलूँगा एक फाइल है, एक फाइल बनानी है, 10 के 10 पेज एक ही कमरे में रखेंगे, तो वो क्या होगा, आपको ईजी हो जाएगा। तो हमने भी यहाँ पे क्या किया, इसलिए store virtual disk as a single file. Then हम नेक्स्ट करेंगे और आपको यहाँ पे फिनिश कर देना है। जैसे आप फिनिश करोगे तो इसने क्या क्या आपके लिए सिस्टम के लिए लिया है, देखो दो जी बी इसने रैम ली है, प्रोसेसर इसने 2 लिया है, आपका सिक्सटी जी बी इसने क्या किया हार्ड डिस्क ली है। आपको क्या, अगर आप चेंज करना चाहो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, एडिट वर्चुअल मशीन में जाके यहाँ से आप कुछ भी चेंज कर सकते हो। अभी मुझे करना क्या है, यहाँ पे अटैच करनी है डिस्क इमेज, यानी आईएसओ इमेज जो मैंने आपको डाउनलोड करनी सिखा रखी है। आपको सीडी डीवीडी साटा पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे यूज आईएसओ इमेज फाइल पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ से ब्राउज करना है और यहाँ से आप डिस्क इमेज अटैच कर दो Windows 10 की। तो मेरे पास Windows 10 की डिस्क इमेज ये रही, मैंने इसको क्लिक किया, देन ओपन कर लो एंड ओके कर लेते हैं। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे मशीन को ऑन कर लेना है। तो power on the virtual machine पे मैंने क्लिक किया। देन आपको मशीन के अंदर क्लिक करना है और कोई भी की प्रेस कर देनी है। तो जैसे आप की प्रेस करोगे तो आपकी विंडोज इंस्टॉल होनी शुरू हो गई है। यहाँ पे माउस, माउस का कर्सर गायब हो जाएगा, तो आपको क्या करना है, अल्ट और कंट्रोल एक साथ प्रेस करना है, तो आपका कर्सर वापस आ जाएगा। अभी मैं आपको फुल स्क्रीन करके दिखा देता हूँ, तो आपको यहाँ पर ये पता भी नहीं लग रहा होगा physical machine में हम काम कर रहे हैं फिर वर्चुअल में कर रहे हैं। बस एक लाइन आपको ऊपर से दिखेगी, अदरवाइज सारा काम फिजिकल की तरह होगा। जैसे फिजिकल में विंडो इंस्टॉल करते हैं सारा कुछ वैसे ही हमें करना है यहाँ पे।
मैंने लास्ट वीडियो अपलोड करी थी जिसमें मैंने installation बताया था, आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पे भी हम कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। तो ये सारे के सारे स्टेप मैंने वहाँ पे बता रखे हैं, मैं वहाँ पे क्यों कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको फास्ट करूँगा। तो अभी हमारी यहाँ पे क्या हो गई, विंडो इंस्टॉल हो गई। तो सर्चिंग फॉर डिस्प्ले ड्राइवर, ये डिस्प्ले ड्राइवर सर्च कर रहा है। जैसे इसको इंटरनेट कनेक्शन मिलेगा, डिस्प्ले ड्राइवर ये ऑटोमेटिक ले लेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि Windows 7 में क्या होता था, हर एक चीज़ के ड्राइवर आपको खुद से इंस्टॉल करने पड़ते थे, लेकिन Windows 10 क्या है, काफ़ी स्मार्ट विंडो है, ऑटोमेटिक क्या होता है सारे के सारे ड्राइवर डिटेक्ट कर लेता है जैसे इंटरनेट कनेक्शन उसको मिलता है। तो यहाँ पे कई बार क्या होता है, इंटरनेट कनेक्शन नहीं मिल रहा होता है। जैसे आप यहाँ पे चेक करोगे, फिजिकल में इंटरनेट है लेकिन वर्चुअल में इंटरनेट नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे इसका नेटवर्क एडेप्टर चेंज कर देना है। आपको सेटिंग पे जाना है, आपको सेटिंग पे जाने के बाद नेट पे क्लिक करना है, देन आपको ब्रिज कर देना है, रेप्लिकेट physical नेटवर्क कनेक्शन, उसका physical नेटवर्क कनेक्शन को रेप्लिकेट कर देना वर्चुअल के लिए। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका नेटवर्क कनेक्शन आ जाएगा। वेट कर लेते हैं कुछ देर। तो देखो अब आपका क्या यहाँ पे नेटवर्क कनेक्शन आ गया, आप यस कर दीजिए। तो हमारा नेटवर्क कनेक्शन आ गया। कुछ देर बाद क्या होगा, ऑटोमेटिक डिस्प्ले का ड्राइवर ले लेगा। तो अभी आपको जो स्क्रीन दिख रही है हमारे पास, ये वर्चुअल की स्क्रीन है, और अगर मैं इसको मिनिमाइज़ करूँ ये physical की स्क्रीन है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वर्चुअल और physical के बेनिफिट क्या है। तो जैसे आप वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हो तो सबसे पहले क्या करो कि snapshot ले लो। आपको इधर क्लिक करना है, snapshot पे क्लिक करना है, टेक snapshot कर देना है। टेक snapshot में यहाँ पे लिख दूंगा न्यू विंडो, न्यू न्यू विंडो मैंने इसलिए किया। अब इनकेस मैंने इसमें कोई सॉफ्टवेयर टेस्ट किया, फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ physical machine के अंदर, अगर physical machine के अंदर मैं चार पांच सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करता हूँ और अब मुझे उन चार पांच सॉफ्टवेयर की नीड नहीं है, मैं उन्हें अनइंस्टॉल करना चाहता हूँ, मुझे क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा। कंट्रोल पैनल में जाके मुझे वन बाई वन सारे के सारे सॉफ्टवेयर्स को अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, मैं क्या करूँगा, सीधा snapshot पे जाऊँगा, मैं यहाँ पे सीधा snapshot पे जाऊँगा, राइट क्लिक करूँगा, snapshot पे जाऊँगा और जो मैंने snapshot लिया इस पर क्लिक करूँगा। तो मैं कहाँ आ जाऊँगा, जहाँ पे मैंने snapshot लिया, यानी इस कंडीशन में मैं snapshot ले रहा हूँ तो इसी कंडीशन में मेरा कंप्यूटर आ जाएगा। दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, फॉर एग्जांपल अब physical machine और वर्चुअल मशीन हम दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, तो आप क्या करो, यहाँ पे पहले तो दोनों मशीन को मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी physical machine है, हमारी वर्चुअल मशीन है। अब मैं चाहता हूँ ये जय वाला फोल्डर यहाँ कॉपी पेस्ट करना, या फिर इसको मैं यहाँ से कॉपी करना चाहता हूँ और मैं इसको इधर पेस्ट करना चाहता हूँ, तो ये क्या नहीं होगा, पेस्ट नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वर्चुअल टू physical या फिर physical टू वर्चुअल, अगर आपको कोई भी पैकेट सेंड करना है, कोई भी डेटा आपको share करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, vm टूल इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो vm टूल आपको कहाँ मिलेगा, आपको Tech_jaiveer पे राइट क्लिक करना है, यानी अपनी मशीन पे राइट क्लिक करना है, आपको यहाँ पे इंस्टॉल vm टूल पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, थोड़ी देर बाद आपके पास एक डी ड्राइव में यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, आपका टूल वहाँ पे आपको मिल जाएगा। रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, डबल क्लिक कर, डबल क्लिक करते हैं इस पर, तो आप देखो यहाँ पे डीवीडी ड्राइवर डी, डी ड्राइव में एक vmware का टूल आ गया है। आपको दिस पीसी पे क्लिक करना है और इस पर डबल क्लिक कर देना है। तो इसके अंदर सेटअप रखा होता है। तो जैसे ये बोल रहा है आपको, do you want to allow this app to make change to your device, yes कर दीजिए। तो जैसे आप यस करोगे तो ये आपका क्या होने लग गया, यहाँ पे vmware टूल इंस्टॉल होने लग गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आपका physical machine है वैसे आपका वर्चुअल मशीन भी काम करेगा, ठीक है। एज इट इज, जैसे आपका physical machine है वैसे आपका वर्चुअल मशीन है। ये प्रॉपर तरीके से आपका शट डाउन होगा, प्रॉपर तरीके से रीस्टार्ट होगा, प्रॉपर तरीके से आप इसके अंदर फाइल क्रिएट कर सकते हो। जो काम आप physical के अंदर कर सकते हो वही काम आप वर्चुअल के अंदर भी कर सकते हो। तो आप यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिए, टिपिकल पे क्लिक कर दीजिए, देन आप नेक्स्ट कर दीजिए, इंस्टॉल कर दीजिए। तो इंस्टॉल हो जाएगा थोड़ी देर में। तो अभी अगर आपको सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ करना है तो आप vmware सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप किसी ओएस के बारे में नहीं जानते हो, जैसे कोई लिनक्स के बारे में नहीं जानता है, कोई मैक के बारे में नहीं जानता है, तो अगर वो physical machine के अंदर मैक इंस्टॉल कर देता है, वो उसके बारे में जानकारी नहीं रखता है, उसको नॉलेज ही नहीं है, तो कुछ नहीं कर पाएगा सिस्टम के अंदर। तो आप क्या करो, वर्चुअल मशीन पे क्लिक कर दो। जहां आपको ख़राब किया, आपको लगा आपका सिस्टम ख़राब हो रहा है, वहां आप राइट क्लिक करके snapshot पे आ जाओ, फिर आप उसी वापस आ जाओगे जहाँ पे आप हो। तो एक snapshot का ही मैं आपको एक प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे हम इसे फिनिश कर देते हैं।
आपको रीस्टार्ट के लिए बोल रहा है तो आपको रीस्टार्ट करना ही पड़ेगा, आप रीस्टार्ट कर दीजिए। ये आपका वर्चुअल मशीन रीस्टार्ट हो रही है। अगर मैं आपको इसको फुल स्क्रीन में दिखाऊं तो आपको ऐसा लगेगा कि आपकी वर्चुअल नहीं physical machine रीस्टार्ट हो रही है। तो जैसे आपको लगा यहाँ पे physical machine रीस्टार्ट हो रही है, अभी जैसे ऑन होगा तो आपको लगेगा आपका physical machine यानी आपका कंप्यूटर ऑन हो रहा है। आपका कंप्यूटर बिल्कुल एज इट इज़ ऐसे ही ऑन होता है। तो ये यहाँ पे विंडो का पेज आ गया है, तो ये हमारा ऑन हो रहा है मशीन। तो Tech_jaiveer जैसे कि मैंने यूज़र को नेम दिया था, आपका यूज़र नेम यहाँ पे शो हो रहा है, ये वेलकम के लिए बोल रहा है और यहाँ पे मेरी मशीन ऑन हो चुकी है। तो मैंने बोला था ना जैसे एज इट इज़ बिल्कुल आपका physical machine की तरह काम करेगा। तो सबसे पहले हम कॉपी पेस्ट वाला प्रैक्टिकल देख लेते हैं कि वी एम टूल इंस्टॉल किया हमने तो कॉपी पेस्ट होता नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे इस फोल्डर को ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा तो देखना आपका यहाँ पे कुछ टाइम बाद ये फोल्डर आपको इधर शो हो जाएगा। रिफ्रेश करते हैं, इसको इधर से कॉपी करते हैं, इधर इसको पेस्ट कर देंगे। तो देखो आपको आप क्या कर पा रहा हूँ मैं, फिजिकल टू वर्चुअल या फिर वर्चुअल टू फिजिकल। मैं यहाँ पे कोई फोल्डर बनाऊंगा, न्यू पे क्लिक करता हूँ, न्यू फोल्डर मैंने बनाया। इस फोल्डर को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, इसको मैं इधर यानी physical machine पे अपना पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो इसके अलावा हम यहाँ पे काफ़ी सारे काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप इसको टेस्ट पर्पज़ के लिए यूज कर सकते हैं। कोई आपने आ, जैसे इसमें हम क्रोम डाउनलोड करके देखते हैं, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट एज पे जाना है क्रोम डाउनलोड करने के लिए। फुल स्क्रीन पे इसको यूज़ कर लेते हैं, तो आपके आपको बिल्कुल एक डबल क्लिक करते हैं, देन यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे। हमें यहाँ पे क्या करना है, न्यू टैब पे जाना है, यहाँ पे लिखना है गूगल डॉट कॉम। तो जैसे आप गूगल डॉट कॉम लिखोगे तो अगर आप फर्स्ट टाइम विंडो इंस्टॉल किए हो तो आप जैसे ही गूगल डॉट कॉम लिखोगे आपको क्या होगा, क्रोम डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, गूगल डॉट कॉम। तो आपको यहाँ पे क्या होगा, क्रोम डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। ये आ गया, आप यस कर दीजिए। जैसे आप यस करोगे आप सीधा डाउनलोड पेज पे पहुंच जाओगे। आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, आपका क्रोम डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देन आपको रन कर देना है। देन आप व्यू डाउनलोड पे क्लिक कर लो, यहाँ पे चेक कर लो आपका डाउनलोड हुआ नहीं हुआ, डाउनलोड हो चुका है। देन आपको राइट क्लिक करना है या फिर डबल क्लिक करना है इस पर, इसके सेटअप को ऑन कर लेंगे। देन आपको यस करना है। यस करने के बाद आपको क्या होगा, यहाँ पे क्रोम डाउनलोड होना शुरू हो गया। ठीक है, तो अभी आपका दो मिनट में क्या होगा, क्रोम डाउनलोड हो जाएगा। तो क्रोम डाउनलोड होने के बाद हम क्या करेंगे, snapshot का यूज़ करेंगे। यानी snapshot हमारा वापस लेके जाता है नहीं जाता है, यानी अभी हमारे सिस्टम में क्रोम डाउनलोड हो रहा है, हम चेक करेंगे snapshot पे जाके कि वो snapshot कब लिया था हमने, जब हमारे पास दो फोल्डर नहीं थे, हमारे पास सिस्टम के अंदर क्रोम नहीं था। तो अगर snapshot काम करेगा तो क्या होगा, हमें ये चीज़ें नहीं मिलेगी सिस्टम के अंदर। तो वेट कर लेते हैं दो मिनट। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास गूगल क्रोम मिल गया है। आप इसे काट दो, मुझे कोई भी इंफॉर्मेशन इसको नहीं देनी है। तो अभी आपको दिख रहा होगा यहाँ पे हमारे डेस्कटॉप पे क्रोम आ चुका है। तो अगर मैं यहाँ पे snapshot का यूज करता हूँ, इसको हटा दो, अगर मैं यहाँ पे snapshot का यूज करता हूँ तो मेरे पास क्या होगा, क्रोम नहीं रहेगा, न्यू फोल्डर नहीं रहेगा, जय नहीं रहेगा। डबल क्लिक करते हैं इस पे, तो हम चले जाते हैं यहाँ पे। तो अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, snapshot पे क्लिक करना है और न्यू, सॉरी जो हमने न्यू मशीन का snapshot लिया था उस पर चले जाएंगे। ये क्या बोल रहा है, by restoring this snapshot this current state will be lost, यानी ये चीज़ें क्या होगी, यहाँ से हट जाएगी, मुझे ये चीज़ दोबारा नहीं मिलेगी। अगर आपको ये चीज़ दोबारा चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक snapshot और ले लोगे आप, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, snapshot पे क्लिक करेंगे, टेक snapshot, यहाँ पे लिख देते हैं हम क्रोम, क्रोम को नाम दे दो इसको, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे पुराने snapshot पे चले जाना है, snapshot पे क्लिक करेंगे, देन आप यहाँ पे न्यू विंडो पे चले जाओ, यस पे क्लिक करो। तो जैसे ही आपका कंप्लीट होगा तो ये आपको कहाँ लेके चले जाएगा, जहाँ पे हमने क्रोम इंस्टॉल नहीं किया था, ये दो फोल्डर हमने नहीं बनाए थे। तो यानी snapshot क्या काम कर रहा है हमारा, इनकेस अगर आपने कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर यूज किया या फिर कोई अनवांटेड सॉफ्टवेयर यूज किया, आप चाह, आप सोच रहे हो आपके सिस्टम को प्रॉब्लम कर रहा है, तो आप क्या करो, snapshot पे चले जाओ, आपका सिस्टम कहाँ पहुंच जाएगा, फ्रेश मशीन के अंदर पहुंच जाएगा। तो अभी देख लेते हैं यहाँ पे, आप सारे के सारे एक बार वर्चुअल मशीन को ट्राई पक्का करें, बहुत ही बेनिफिट टूल है आपके लिए, क्योंकि आप वर्चुअल मशीन की हेल्प से क्या कर सकते हो, मल्टीपल ओएस एक टाइम में अपने सिस्टम के अंदर चला सकते हो। सबसे बड़ा बेनिफिट है हमारे किसकी, वर्चुअल मशीन का, कि हम क्या कर सकते हैं, एक टाइम पे मल्टीपल ओएस अपने कंप्यूटर के अंदर रन करा सकते हैं। तो अभी देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, क्रोम नहीं है, हमारे पास वो दो फोल्डर नहीं है। तो अभी आपने देखा हमने क्या किया, आज वीएम टूल का यूज़ किया जिससे हमने physical और वर्चुअल को कॉपी पेस्ट करना सीखा। दूसरा हमने snapshot का यूज़ करना सीखा, और सबसे बड़ा काम हमने क्या किया आज, vm machine बनाना सीखा। सबसे बड़ी बात हमने क्या किया, vmware पे मशीन बनाना सीखा, यानी वर्चुअल मशीन बनाना सीखा। तो आपकी वर्चुअल मशीन को हम क्या करते हैं, अभी शट डाउन कर लेते हैं आज के लिए, कल इससे अगले वाली वीडियो में आपको बनाऊंगा, ठीक है। तो अभी आपको प्रॉपर तरीके से इसको शट डाउन कर देना है, ठीक है। आपको विंडो लोगो पे क्लिक करना है, देन आपको यहाँ पे शट डाउन पे क्लिक करना है और आपका सिस्टम प्रॉपर तरीके से शट डाउन होगा। अभी आपको लग रहा होगा आपका सिस्टम शट डाउन हो रहा है, लेकिन आपकी वर्चुअल मशीन शट डाउन हो रही है। जैसे ही शट डाउन होगा ये क्या होगा, vm का पेज मुझे ओपन करके दे देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे शट डाउन कंप्लीट हो गया है और इसने क्या किया, vm का पेज ओपन करके दे दिया। मैंने क्या बोला, जो डाउनलोड होगा आपका कहाँ होगा, सी ड्राइव में, यूजर्स में, एडमिनिस्ट्रेटर के अंदर, डॉक्यूमेंट के अंदर, वर्चुअल मशीन Tech_jaiveer नाम से होगा। तो आपको कल इसको ओपन कैसे करना है, या तो आप vmware पे आके ओपन कर लो, अगर vmware पे ओपन, ओपन नहीं होती है या फिर दिख नहीं रही है तो आपको क्या करना है, लोकेशन आपको पता है, इधर क्लिक करना है आपको, आपको पता है सी ड्राइव के अंदर है वो, या फिर आप डॉक्यूमेंट में चले जाओ, डॉक्यूमेंट में वर्चुअल मशीन के अंदर चले जाओ, आपको पता है वर्चुअल मशीन का नाम आपका Tech_jaiveer था, डबल क्लिक करो और यहाँ पे आपको क्या करना है, Tech_jaiveer पे आपको क्लिक करने के बाद अपनी आपको क्लिक करना है vmware virtual machine configuration पे, यानी इस पेज पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पेज पे डबल क्लिक करोगे आपकी मशीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। तो देख लेते हैं, मैंने डबल क्लिक किया है, अभी आप देखना है यहाँ पे आपकी मशीन ऑटोमेटिक ऑन हो गई। आपको क्या करना है, पावर ऑन दिस मशीन करना है। आप जैसे ही पावर ऑन करोगे आपकी Tech_jaiveer की मशीन ओपन हो जाएगी। तो देख लेते हैं दो मिनट इसको भी। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके पक्का बताएं। इसके अलावा मैं आपको नेक्स्ट प्रैक्टिकल कौन सा दिखाऊं, कौन सा करके दिखाऊं, या फिर नेक्स्ट वीडियो किस प्रैक्टिकल पे बनाऊं, मुझे कमेंट सेक्शन में पक्का बताएं। देखो हमारा यहाँ पे क्या हुआ, टेक्निकल Jaiveer ओपन हो गया है, ठीक है।